नमस्कार, good evening to one and all. नमस्कार, हमारे साथ जुड़ चुके हैं funny highlights, hello Amit, Salman Khan जुड़ चुके हैं, अविनाश शुक्ला, तनु शर्मा। दोस्तों, आज मैं आपको कुछ स्टोरी के माध्यम से बताऊंगा कि कैसे माननीय एनवी रमन्ना साहब Supreme Court तक पहुंचे, कहां-कहां से उन्होंने शुरुआत करा, किस तरीके से आगे बढ़ा, क्या आप डायरेक्ट Supreme Court में जज बन सकते हैं, क्या-क्या कठिनाइयां आती है, क्या-क्या काम उन्होंने करा। ऐसा तो नहीं कि डायरेक्ट वो जज ही बन गए, बहुत सारे छोटे-मोटे भी काम करा। किस तरीके का परिवार का उनका जो फैमिली बैकग्राउंड है वो किस तरीके का है। कई लोग कंफ्यूजन में रहते हैं, साहब जो जिसके बाबूजी लॉयर होंगे, अच्छे बड़े एडवोकेट होंगे और ये वो होंगे तभी वो आगे बढ़ सकते हैं। ऐसी बात नहीं है। आज मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा किस तरीके से आप कर सकते हैं, कब इनरोलमेंट हुआ, पूरा चीज किस तरीके से कौन से आर्टिकल को यूज करके चीफ जस्टिस <clears throat> का जो है सिलेक्शन किया जाता है, कौन करता है, क्या गवर्नमेंट मना कर सकती है कि हाँ जी मैं इसको चीफ जस्टिस नहीं बनवाऊंगा। कुछ इस तरीके की बातें आज हम चर्चा करेंगे। जो भी LAW का पर्सपेक्टिव है, तमाम चीजों को हम बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले आप कंफर्म करें कि क्या आप मेरी आवाज को ठीक से सुन पा रहे हैं और मुझे देख पा रहे हैं। <coughs> एक बार कंफर्म करें, आप जो है नीचे लिख दें, कमेंट कर दीजिए कि हाँ सर you are smart लग रहे हो। अच्छा, बहुत बहुत धन्यवाद आपको। <laughs> स्मार्ट लग रहे हैं, अच्छा जी। बाकी सब आ, को क्या लगता है वो भी बताइए, क्या लगता है, मतलब क्वालिटी ठीक है या नहीं है, ये सब भी। एबल टू हियर यू और क्लियर है आवाज, आ, मतलब विजिबल है, वीडियो क्वालिटी ठीक है या नहीं है, वीडियो क्वालिटी ठीक है? हम्म, सुन पा रहे हैं? <clears throat> ज्यादा लंबा नहीं होगा, दस पंद्रह बीस मिनट का मुश्किल से होगा, पंद्रह मिनट या दस से दस, दस मिनट इनफ। <clears throat> ठीक है, ऑल क्लियर तो ठीक है, हम शुरू करते हैं फिर। कुछ क्वेश्चंस मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है। सर स्टार्ट नहीं हुआ, एरर अकर, एरर आ रहा है, बाकियों को एरर आ रहा है। गुड लुकिंग सर जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। गुड लुकिंग, वैसे तो मैं नॉर्मल ही हूँ आज, ऐसा क्या है जो अच्छे लग रहे हैं आप हमको, मतलब आपको मैं अच्छा लग रहा हूँ, ऐसा क्या है? हर दिन लगता हूँ या आज ही लग रहा हूँ? <laughs> हाँ जी, आज ही लग रहे हैं। स्मार्ट आप नॉलेज से हैं, अच्छा वैसे देखने में नहीं लगते, ठीक ना। मोहित जी कह रहे हैं स्मार्ट आप नॉलेज से हैं, देखने में ठीक नहीं लगता, कोई बात नहीं, आपका जो कमेंट है उसको मैं <clears throat> कभी समय मिलेगा तो मिलेंगे। चलिए हम अब काम की बात करते हैं।
ठीक है, काम की बात करते हैं और फिर बाद में आपका कुछ क्वेश्चंस होगा तो वहां से हम लेंगे। देखिए, सबसे पहला जो क्वेश्चन किसी भी एंट्रेंस एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है, और वैसे भी लॉ स्टूडेंट को तो ध्यान में रखना ही चाहिए कि ये 48th Chief Justice of India अभी ऑनरेबल Justice NV Ramana साहब बनेंगे। 48th CJI क्या कोई छोटा मोटा पद है? नहीं भाई, पूरे विश्व की सबसे शक्तिशाली या one of the strongest court का चीफ जस्टिस होना कोई मामूली बात है? विश्व की सबसे बड़ी लोकतंत्र का चीफ जस्टिस, जो सुप्रीम जो कोर्ट है उसका चीफ जस्टिस होना कोई मामूली बात है? बहुत बड़ा पद होता है, बहुत पावरफुल पद होता है और बहुत <clears throat> जिम्मेदारी भरा ये पद होता है। सर मॉक टेस्ट का सॉल्यूशन यूट्यूब पे भी डाल दीजिए, इतना समय नहीं होता है अंकित जी, आप मेरे एप्लीकेशन पे डाउनलोड कर लीजिए, वहां से मिल जाएगा आपको। Sandhya Gupta good evening, good evening Sandhya. तो ये बहुत बड़े बड़ा पोस्ट होता है और बहुत ज्यादा शक्तिशाली पोस्ट होता है, बहुत पावर होता है, अनलिमिटेड पावर होता है इनके पास। इतना पावर होता है कि शायद ही कोई ऐसा दूसरा कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट है जिनके पास इतनी सारी शक्तियां हैं। बहुत बड़ा पोस्ट है। 48th क्वेश्चन आ सकता है कि 48th हैं, 47th हैं, 46th हैं, <clears throat> तो ये जो है 48th बनने वाले हैं। क्वेश्चन दूसरा आ सकता है आपके यहां किसी भी लॉ एंट्रेंस एग्जामिनेशन में कि एनवी रमन्ना का पूरा नाम क्या है। भैया लिख लीजिए, कहीं सर्च कर दीजिएगा, फुल नेम क्या है, नाथुलापति वेंकटा रमन्ना, ये लिख लीजिएगा। क्वेश्चन आ सकता है ऑप्शन में एनवी रमन्ना तो सब जानेगा, लेकिन फुल फॉर्म पूछ दिया तो आप कंफ्यूज कर जाएंगे। दो क्वेश्चन मैंने बताया। कब तक पोस्ट पे रहेंगे? 26 अगस्त 2022, 2022 तक ये पोस्ट पे रहेंगे। अब प्रश्न जो है बहुत इंटरेस्टिंग है। प्रश्न यह है कि किस तरीके के परिवेश में इनका पालन पोषण हुआ, शुरुआत में क्या करते थे इनके फैमिली वाले, क्या ये शुरुआत से ही इनके घर वाले वकील थे या जज के प्रोफेशन में थे? ऐसी बात नहीं है। माननीय जज साहब एनवी रमन्ना ने इनका जो फैमिली बैकग्राउंड था, एग्रीकल्चरल फैमिली बैकग्राउंड, एग्रीकल्चरल खेती होता था साहब, और आज विश्व की सबसे ताकतवर कोर्ट के चीफ जस्टिस बने। कोई मामूली बात तो है नहीं। कहीं कोई लॉयर और एडवोकेट का दूर दूर से नाता नहीं था, लेकिन पहले सबसे पहले फर्स्ट जनरेशन लॉयर, और इन्होंने ऐसा करा। बहुत बड़ी काबिल तारीफ बात होती है, आसान नहीं है। <clears throat> इनका जो है डेट ऑफ बर्थ, जो बर्थ है वो 27 अगस्त 1957 में हुआ। विलेज में, कृष्णा डिस्ट्रिक्ट में एक विलेज पड़ता है छोटा सा, वहां हुआ। और उसके बाद 1983 में इन्होंने <clears throat> इनरोलमेंट किया एडवोकेट का, as an advocate at the high court, Andhra Pradesh के हाई कोर्ट में वहां ने, वहां इनका इनरोलमेंट हुआ। 1983 की बात है। लेकिन इनरोलमेंट के पहले <clears throat> इन्होंने 2 साल वहां पे कोई लोकल जो न्यूज़पेपर है उसमें जर्नलिज्म का भी काम करा है, 2 साल। आप समझिए किस तरीके से चीजें आप धीरे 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 लैडर पे चढ़ते चढ़ते आप कहां तक पहुंच जाते हैं। बस यह है कि आपके अंदर लगन होनी चाहिए। कई लोग डिमोटिवेट हो जाते हैं, कैसे बन पाएंगे, कैसे कर पाएंगे, कैसे नहीं कर पाएंगे। भाई जर्नलिज्म के तौर पे 2 साल काम करा <clears throat> और उसके बाद जो है इनरोलमेंट हुआ और उसके बाद आंध्र प्रदेश हाईकोर्ट में इन्होंने एडवोकेसी करा, एडवोकेट किया, एडवोकेट जो है वहां से एडवोकेसी स्टार्ट करा। Criminal matter, civil matter, constitutional matter, labour matter, service matter, election matters, इन तमाम मैटर्स पे इन्होंने काम करे काफी लंबे समय तक। <clears throat> फिर धीरे धीरे जाकर के जो है जब सीनियर बने, अमित रोहला जी नमस्कार, तो additional advocate general of Andhra Pradesh, additional advocate general इनको बनाया गया। आप में से जो लोग नहीं जानते हैं कि एडवोकेट जनरल क्या होता है, अटॉर्नी जनरल क्या होता है, दोनों में क्या अंतर है, सॉलिसिटर जनरल क्या होता है, असिस्टेंट जो है <clears throat> एडिशनल सॉलिसिटर, सॉलिसिटर जनरल क्या होता है, ये सब के बारे में हमने वीडियो बनाया है, आपको जानकारी होनी चाहिए। क्लियर कट डिस्टिंक्शन भी होना चाहिए कि आखिर ये सब कौन होते हैं, क्या ये कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट है, क्या ये नहीं है। एडवोकेट जनरल जो है, additional advocate general of the state of Andhra Pradesh, वहां इन्होंने काम करा। फिर 2000 में जाकर के ट्वेंटी, ट्वेंटी सेवेंथ जून दो हजार, टू थाउजेंड में इनको परमानेंट जज बनाया गया Andhra Pradesh high court, honourable Andhra Pradesh high court के ये परमानेंट जज बने 2000 में, आज 2021 है। फिर 2013 में जाकर के उनको acting chief justice of Andhra Pradesh high court बनाया गया। Before his elevation to Supreme Court on the February 17th 2014, 2014, he was Chief Justice of Delhi High Court. Delhi High Court पूरे भारत की सबसे बेहतरीन हाई कोर्ट में से एक है। इसका यह मतलब नहीं कि बाकी सारे हाई कोर्ट्स बेकार हैं, लेकिन दिल्ली हाई कोर्ट बहुत ज्यादा कंपिटेंट है। और इनको 2014 में इन्होंने उसके आसपास 13-14 में यहाँ पे दिल्ली हाई कोर्ट में <clears throat> चीफ जस्टिस रहे।
और उसके बाद जो है फिर फाइनली 2014 में इनका एलिवेशन होता है और एलिवेशन के बाद फिर माननीय सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में इनको जज बनाया जाता है और उसके बाद आगे बढ़ते गए, सिलसिला चलता गया और आज 2021 में Chief Justice of India, 48th Chief Justice of India, आज उनको जो है वहां से माननीय राष्ट्रपति के यहां से उनका <clears throat> अपॉइंटमेंट हुआ है। अब क्वेश्चन आता है कि अपॉइंटमेंट होता कैसे है, कौन से आर्टिकल को यूज करके होता है। एक तो ये क्वेश्चन मैं करूंगा आज, और दूसरा चीज, क्या कोई व्यक्ति जो सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचना चाहता है उसके लिए क्या-क्या रास्ते हैं, किन रास्तों से गुजर करके उनको जाना पड़ेगा, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एससी तक कैसे पहुंचे, सुप्रीम कोर्ट तक कैसे पहुंचे, सबसे बड़ी सवाल तो यह है। पहला जो हमारे पास ऑप्शन है, जो आंसर है वो ये है कि आर्टिकल 124 124 constitution of India sub clause 2 में यदि आप देखेंगे तो उसी को यूज करके <clears throat> माननीय राष्ट्रपति, Chief Justice of India या फिर किसी अन्य जज का वहां पे अपॉइंटमेंट करते हैं। यदि हम पढ़ें आर्टिकल 124 सब क्लॉज 2 तो कहते हैं कि एवरी जज of the Supreme Court shall be appointed by the president by warrant under his hand and seal, ठीक है, and shall hold office until he attains age of 65 years. 124 में कहा गया है, कर सकते हैं, मान लें प्रेसिडेंट साहब कहते हैं। लेकिन अब बहुत सारे लोगों का यह होता है सवाल कि क्या प्रेसिडेंट यदि नहीं चाहें तो क्या होगा। <clears throat> देखिए, अब बहुत सारे जजमेंट के माध्यम से फर्स्ट जज केस, सेकंड जज केस, थर्ड जज केस, फोर्थ जज केस भी है, उसके माध्यम से ये जो जुडिशरी है वो सारा सारा जो पावर है इन्होंने अपने अंदर ले आया। कहते हैं जज का सिलेक्शन हम ही करेंगे, बस आपको क्या करना है ना, मुहर लगाना है, हम भेजेंगे किसको करना है। अभी जो ऑनरेबल जस्टिस बोबडे साहब थे उन्होंने इनका नाम को रिकमेंड किया, प्रेसिडेंट ने साइन कर दिया, ठीक है। बहुत होगा तो प्रेसिडेंट एक बार नाम वापस भेजेंगे, दोबारा यदि कॉलेजियम वापस भेज दी तो उनको करना पड़ेगा, ऑप्शन नहीं उनके पास। तो ठीक है, एग्जीक्यूटिव तो अपॉइंटमेंट करती है, कोई इशू नहीं है, लेकिन जो पूरा पावर गेम है वो बेसिकली जुडिशरी के हाथ में, कॉलेजियम के हाथ में होना भी चाहिए, एक लिमिट तक होना जरूरी है, क्योंकि तभी आप इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी को जस्टिफाई कर पाएंगे। अदरवाइज आपका अपॉइंटमेंट, आपका ट्रांसफर, आपका रिजेक्शन, सिलेक्शन सब कुछ यदि एग्जीक्यूटिव करना शुरू कर दे तो फिर वही आईएएस बनकर रह जाएंगे आप, आईपीएस बनकर रहेंगे, जहां मर्जी आएगा वहां आपको ट्रांसफर कर दिया जाएगा। तो judiciary has to be independent within the meaning of constitution of India, तो ये चीजें तो होनी चाहिए।
तो ये क्वेश्चन आ सकता है कि किस आर्टिकल को यूज करके <clears throat> इनका, इनको अपॉइंटमेंट किया जाता है, कौन करते हैं? माननीय प्रेसिडेंट साहब करते हैं। ये चीज है। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट और प्रैक्टिकल सवाल है कि क्या हम Supreme Court तक कैसे पहुंच सकते हैं? मैंने आपको बताया इनका एनरोलमेंट 1983, 1983 में इनका एनरोलमेंट हुआ as a member of the bar of honourable Andhra Pradesh high court. 83 और आज 2021 है। 80 20 और 20 40 में कुछ कम कर लो, लगभग 40 साल का तजुर्बा है। और इनको पहली बार जो है बनाया गया 2000 में परमानेंट जज of the Andhra Pradesh high court. तो आप समझिए कि 83 और 2000, 7 साल उधर और 17 साल, 17 साल इनको एडवोकेसी करना पड़ा। तो एक बात तो क्लियर है साहब, यदि आप ऊपर के लैडर पे पहुंचना चाहते हैं, यदि आप हाई कोर्ट और Supreme Court तक पहुंचना चाहते हैं, तो सिंपल सा बात है, एडवोकेसी करना ही पड़ेगा आपको। दूसरा ऑप्शन बहुत कम है, बहुत कम है, एडवोकेसी करना ही पड़ेगा। क्योंकि एडवोकेसी जब आप करते हैं तो आपको सारा LAW के बारे में बढ़िया अच्छे तरीके से जानकारी होता है और उन्हीं का अपॉइंटमेंट आगे होता है। क्वेश्चन आ सकता है, या बहुत लोग आपके दिमाग में क्वेश्चन ये आ सकता है कि क्या लोअर जुडिशरी ज्वाइन करके Supreme Court तक पहुंच सकते हैं क्या? बहुत मुश्किल है साहब, बहुत मुश्किल है। लोअर कोर्ट में ज्वाइन करोगे जो जज, बहुत डिस्ट्रिक्ट कोर्ट तक जाते जाते आपका 60 साल खत्म, बहुत होगा तो हाई कोर्ट में चले जाओगे, Supreme Court तक आना बहुत बहुत मुश्किल है, बहुत ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल। यदि आप जुडिशियल मजिस्ट्रेट के पोस्ट पे ज्वाइन करते हैं लोअर जुडिशरी को, <clears throat> तो Supreme Court तो छोड़ दीजिए, हाई कोर्ट तक पहुंच जाइए, इसमें बहुत बड़ी बात, बहुत बड़ी बात नहीं होता, बहुत मुश्किल है। तो क्या रास्ता है? एडवोकेसी करो, मेहनत करना पड़ेगा। आप सोचेंगे हर चीज हमारे पास हो जाए शुरुआत से ही, <clears throat> मेहनत भी ना करें और हम आगे भी ऊपर चले जाएं, नहीं होता साहब। जुडिशरी वाले में तो बिल्कुल भी नहीं होता। और आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि जुडिशरी और आर्म फोर्सेस एक ऐसा दो अलग-अलग इंस्टीट्यूशन है जहां पे रिजर्वेशन वाला चीज नहीं काम चलेगा। रिजर्वेशन वाला काम नहीं चलेगा हाई कोर्ट और Supreme Court में कि हाँ जी रिजर्वेशन है तो इनको ऊपर कर दो, नहीं, जब तक क्वालिटी नहीं होगा मुश्किल है। लोअर कोर्ट में आप जा सकते हैं, रिजर्वेशन का जो भी गवर्नमेंट का नॉर्म है वो लगता है, हाई कोर्ट और Supreme Court में नहीं लगता, आर्म फोर्सेस में नहीं लगता। ठीक है, <clears throat> कुछ लिमिटेशंस हैं वो अलग चीज है, लेकिन नॉर्मली ये चीजें वहां काम नहीं करती। तो यहाँ पे फुल मेरिट का सवाल होगा जब तक आप सही से काम नहीं करेंगे। और इन्होंने देखा 18 साल, 17 से 18 साल इन्होंने काम करा है, किया है नहीं? तो सत्रह, पंद्रह से सत्रह साल तो आपको रिस्क लेना पड़ेगा, एडवोकेसी करना पड़ेगा, घिसना पड़ेगा अपने आप को। और आप सोचेंगे हम कॉर्पोरेट में चले जाएं, हम जो है जुडिशियल मजिस्ट्रेट बन जाएं, हम कहीं और चले जाएं, कुछ और कर लें, तो भैया कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, मना नहीं है। लेकिन जो आपका जो एम है कि हम Supreme Court तक पहुंचे, नहीं होगा पूरा, नहीं होने वाला। इसीलिए यदि आपको Supreme Court तक पहुंचना है तो भैया अपने दिमाग में डाल लो, एडवोकेसी ही करना। बहुत मुश्किल है, आसान नहीं है एडवोकेसी करना, लेकिन करना है तो करना है, क्या कर सकते हैं साहब, दूसरा चीज तो है ना ऑप्शन। तो ये चीज है कुल मिलाकर के। कुछ क्वेश्चंस जो फुल फॉर्म का था, 48th CJI हैं, <clears throat> कब तक रहेंगे, एग्रीकल्चर बैकग्राउंड था, एडवोकेट ऑन एडवोकेट एडवोकेसी में 1983 को आए, बहुत सारा मैटर्स देखा, एडिशनल एडवोकेट जनरल बना, फिर परमानेंट जज जज बने, फिर एक्टिंग जज चीफ जस्टिस बने, फिर दिल्ली हाई कोर्ट में इन्होंने जजशिप का काम किया, चीफ जस्टिस बना वहां, उसके बाद फाइनली जाकर के Supreme Court of India में इनको जज बनाया गया और आज आज जो है इनको Chief Justice of India बनाया गया। तो एक लंबा सफर है, मेहनत भरा सफर है, इतना आसान नहीं है। इसीलिए आप लोग जो स्टूडेंट हैं, LAW स्टूडेंट हैं, LAW एस्पिरेंट्स हैं, अपना देख लीजिए कि किस ओर जाना है। कॉर्पोरेट में जाना है तो फिर इधर वाला एम मत रखिए, उसी में बढ़िए। कुछ और करना है, जज बनना है, लोअर कोर्ट में ज्वाइन करना है तो कर दीजिए, कोई इशू नहीं है। लेकिन हाँ, Supreme Court तक नहीं पहुंच सकते, जो बात है सो क्लियर बता देते हैं। क्यों? क्योंकि आप डिस्ट्रिक्ट कोर्ट तक ही रह जाओगे। हाई कोर्ट बहुत एग्जाम्पलरी है आपका ये चीज, तो हाई कोर्ट में एक दो साल बिता सकते हो, ज्यादा नहीं, टाइम खत्म हो जाता है। और यदि लॉयर बनोगे तो शुरुआत का ग्राफ तो ऐसे फ्लैट रहेगा, और कब ये ऊपर ऐसे चढ़ जाएगा कहना मुश्किल, नो वन नोज, कोई किसी को कुछ पता नहीं, डिपेंड करेगा आपके स्किल पे, कितना पावर है आपके अंदर। पावर मतलब ऐसा नहीं कि लाठी उठा के मारना शुरू कर दो, पावर मतलब अंदर से विल पावर, कितना शक्ति है, कितना स्ट्रेंथ है, वो चीज, कितना नॉलेज है, कितना मेहनत करते हैं, वो चीज। तो फिर इस तरीके से कर लेंगे। अब कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं। एक और क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट होता है <clears throat> कि साहब क्या कोई व्यक्ति जो वकील नहीं है, वकालत नहीं किया, और क्या वो वैसा व्यक्ति जज बन सकता है क्या Supreme Court में डायरेक्ट? क्या ये ये पॉसिबल है Supreme Court में डायरेक्ट जज बनना, जो वकालत कभी नहीं किया, क्या वैसा व्यक्ति बन सकता है? कोई कमेंट करेंगे? कमेंट कीजिए जरा, देखते हैं आपको जानकारी है भी या नहीं। <clears throat> है जानकारी? बन सकता है क्या? दस साल प्रैक्टिस, अरे भाई वकील वकालत तो किया ही नहीं, वो प्रैक्टिस छोड़ दीजिए, वकालत किया ही नहीं। सर अगर बोबड़े अपने किसी फैमिली रिलेटिव <clears throat> कोई पहले नंबर तो आपको ऐसे लिखना नहीं चाहिए था, अगर बोबड़े बोबड़े ऐसे नहीं लिखते, जज के नाम को बड़े सम्मान के साथ लिया जाता है। आप या तो जस्टिस लिखिए, ऑनरेबल जस्टिस लिखिए, ठीक है, ये सब आपको आ, अंदर से लाना पड़ेगा। गौरव शर्मा कह रहे हैं जूरिस्ट पर्सन, क्या होता है जूरिस्ट पर्सन साहब?
बिल्कुल, आशुतोष रंजन कहते हैं प्रोफेसर से। कोई व्यक्ति जो डिस्टिंग्विश्ड जूरिस्ट है, जूरिस्ट है, बहुत बड़ा जूरिस्ट है, माननीय Shri Upendra Bakshi Delhi university law faculty के थे, यहाँ <clears throat> हमारे फैकल्टी में कई साल वो पढ़ाए भी हैं, आप जाकर के सर्च कीजिएगा, उनका नाम को रिकमेंड किया गया था जज के लिए, डायरेक्ट जज। कभी लॉयरशिप नहीं किया, लॉ लॉयर नहीं बने, एडवोकेट नहीं बने, कभी केसेस नहीं लड़े, डायरेक्ट Supreme Court का जज बनना कोई मामूली बात। ऑप्शन है हमारे पास, हमारे पास प्रोविजन जरूर है, आज तक हुआ नहीं किसी का, आज तक किसी का नहीं हुआ, क्योंकि वो क्वालिटी किसी में नहीं दिखा, किसी में नहीं, नहीं आया। लेकिन ऑप्शन है, कहता है यहाँ पे सेक्शन आर्टिकल 124 का सब क्लॉज 3 यदि देखेंगे तो कहता है a person shall not be qualified for appointment as जज of the Supreme Court unless he is citizen of India. Citizen of India होना जरूरी है। दूसरा कहता है has been for at least 5 year of जज of a high court और of 2 or more such, such courts in succession. 5 साल तक एटलीस्ट हाई कोर्ट में जजशिप करे हो, एक में या दो में, ढाई ढाई साल दो में रह गया हो, कुछ इस तरीके का। फिर कहता है दूसरा has been for at least 10 years as an advocate of the high court और 2 or more such courts in succession. 10 साल तक आप अधिवक्ता रहे हो हाई कोर्ट में, एक में या दो हाई कोर्ट में, 10 साल तक टोटल प्रैक्टिस होना चाहिए हाई कोर्ट में, तब भी आप एलिजिबल हो जाते हैं। आप समझिए 10 साल यदि प्रैक्टिस कर लिए, डायरेक्ट Supreme Court में जज बनने के लिए एलिजिबल है, प्रोवाइडेड आपके पास वो स्ट्रेंथ होनी चाहिए, वो तजुर्बा होना चाहिए, वो नॉलेज होना चाहिए। अदरवाइज यदि लोअर से चलेंगे तो 10 साल में आप मुश्किल से एक प्रमोशन भी होना मुश्किल है, एक बार प्रमोशन भी पांच सात मतलब आठ दस साल लग जाता है। <clears throat> फिर कहता है तीसरा, is in the opinion of the president a distinguished jurist. Option तो है साहब, ऑप्शन है आर्टिकल one two three, sorry one two four का सब क्लॉज 3 में उसके सी वाले पोर्शन में कहता है कि यदि आप डिस्टिंग्विश्ड जूरिस्ट हैं in the opinion of honourable president तो आप बनाए जा सकते हैं। ऑप्शन है, आज तक एक्सरसाइज नहीं हुआ, <coughs> कभी और इस पर चर्चा करेंगे। ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्या ये इस पे डायरेक्ट प्रोफेसर से या डायरेक्ट डिस्टिंग्विश्ड जज जूरिस्ट है जो बन सकते हैं? हाँ जी बन सकते हैं। तो यही सारी चीजें बताना था आपको, मोटिवेट करना था। वैसे लोग जो LAW की पढ़ाई कर रहे हैं वो मोटिवेटेड रहें। और आपने देखा कि एग्रीकल्चरल फील्ड से आने के बावजूद भी माननीय Justice NV Ramana साहब सबसे सर्वोच्च अदालत के सबसे ऊपर पहुंच गए, CJI बन गए 48। ये सारी चीजें बहुत मोटिवेट करती है आपको। और आपके दिमाग में या जिनके भी दिमाग में ये चीजें चल रही होगी कि सिर्फ वकील का बेटा ही वकील वकालत कर सकता है, आगे बढ़ सकता है, जज का बेटा ही आगे बढ़ सकता है, ऐसी कोई बात नहीं साहब, बहुत सारे एक्सेप्शंस हैं। ठीक है, हमने नानी पालकी वाला का आपको एग्जाम्पल दिया था, ये सारे एक्सेप्शंस हैं, करते हैं, मेहनत करना पड़ेगा, ये सारी चीजें हैं। बाकी कुछ क्वेश्चन यदि आपको पूछना है तो आप पूछिए, बाकी फिर विदा लेते हैं आपसे। मोहित कुमार, 5 year of practice is necessary, दस साल दस साल प्रैक्टिस करना पड़ेगा। <clears throat> दस साल का प्रैक्टिस है, पाँच साल जज का, जजशिप होना चाहिए आपको, ठीक है। सर Supreme Court के वकील बनने के लिए कितना दिन और टाइम लगेगा LLB करने के? LLB करने के बाद चार साल प्लस एक साल, पाँच साल, चार साल कहीं और प्रैक्टिस करें, एक साल Supreme Court में ही प्रैक्टिस करना पड़ेगा। उसके बाद एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड का एग्जामिनेशन दीजिए, उसको पास कीजिए, उसके बाद बनेंगे sir. Sir are you you are my आप ही ओके, ठीक है, जरूर जरूर, जब भी जरूरत पड़ेगा तो I will be available for you all, no problem in that. बहुत बहुत धन्यवाद। क्वेश्चन आप पूछ सकते हैं, कहीं भी कोई मुसीबत आए तो आप डायरेक्ट कांटेक्ट कीजिए, कोई इशू नहीं है। डायरेक्ट Supreme Court के जज बन सकते हैं, मैंने आपको बताया कि डायरेक्ट एओआर से हाँ बन सकते हैं, जो भी क्राइटेरिया है उनका पूरा करने का कि दस साल प्रैक्टिस होना चाहिए, वो चीज कर लीजिए, बन सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। Sir DU LLB BHU Allahabad के फॉर्म निकलेंगे सर। अरे भैया अभी मुझे मैं मैं ज्योतिषी थोड़ी ना हूँ कि आपको मतलब पतरा देखूँ और बता दूँ आपको कि कब है। अरे जब आएगा तो बता देंगे, जब आएगा नोटिफिकेशन तभी तो बताएँगे। वैसे मैं आपको बता दूँ और नहीं आया तो गाली दोगे आप मुझे, है ना। तो जो ऑथेंटिक जानकारी है वही प्रोवाइड करना चाहिए, नहीं जानते तो फिर ऐसे कैसे बता दें आपको, है ना। जब आएगा तो बता देंगे इसी चैनल पे, डोंट वरी। आप प्रैक्टिस कहाँ कर रहे हो? मैं प्रैक्टिस कर रहा हूँ दिल्ली हाई कोर्ट में, इससे ज्यादा मैं जानकारी नहीं दे सकता because of some professional ethics. इससे ज्यादा जानकारी यदि आपको लेना है तो आप मुझे पर्सनली कॉन्टेक्ट करें, तभी मैं दे पाऊँगा। मैं अभी दिल्ली हाई कोर्ट में हूं, इतना बता सकता हूं, कोई इशू नहीं है। सर एओआर के लिए पांच साल का प्रैक्टिस चाहिए? हाँ जी चाहिए, चार प्लस वन, फोर प्लस वन, ठीक है। और कोई क्वेश्चन यदि पूछना है तो आप पूछ सकते हैं। फोर मतलब फोर प्लस वन मतलब ये हुआ कि चार साल कहीं और दूसरे कोर्ट में करें in the territory of India, plus एक साल आप जो है Supreme Court के रजिस्ट्री को इंटीमेट करें कि हाँ साहब चार साल मेरा पूरा हो गया, अब मुझे अपने यहाँ काम करने दीजिए। वो अलाउ हो जाएगा तो एक साल आपको Supreme Court में ही काम करना पड़ेगा, तो फोर प्लस वन, उसके बाद वो खत्म होने के बाद आप जो है कर सकते हैं, वहां एलिजिबिलिटी आपकी बन जाती है एओआर के एग्जामिनेशन के लिए। सर LLB के बाद कितने दिन बाद पैसा कमा सकते हैं कोई वकील बनने? अरे ये आप पे डिपेंड करता है रैंकर साहब, आप पे डिपेंड करता है। लोग अपने थर्ड ईयर से भी कमाना शुरू करते हैं, कितना जानकारी है, कैसे काम किया है, कितना एक्सपीरियंस है, कहाँ इंटर्नशिप किया है, क्या स्किल है, कितना पढ़ा। ऐसे थोड़ी ना कि सब लोग LLB करके पैसा कमाना शुरू कर देते हैं। LLB किया, देखा इन्हें कभी किताब उठा करके, आपके पास केस को क्यों लाएगा भाई? सब सारे लोग क्यों लाएँगे आपके पास केस? ऐसा क्या है आपके अंदर? You have to show your skill to the people. यहाँ साहब है तभी आएगा, ऐसा नहीं आएगा। प्रैक्टिस के लिए दिल्ली बेस्ट है? हाँ दिल्ली बेस्ट है, बिल्कुल, इसमें कोई शक की बात नहीं है, दिल्ली बेस्ट है। Supreme Court जज बनने के लिए LLB के बाद कितना टाइम लगता है? भाई LLB के बाद आपको घिसना पड़ेगा, एडवोकेसी करना पड़ेगा, तभी ऊपर तक जा सकते। निकू शर्मा सर जी, LLB में बैक आने के बाद एग्जाम कैसे देना होता है? एग्जाम आप जो है <clears throat> बैक दिया गया है तो आपका जो प्रोसीजर है आपके कॉलेज का, आपकी यूनिवर्सिटी का, उसी के अकॉर्डिंग देना पड़ेगा। कभी एओआर पर वीडियो वीडियो मैंने आशुतोष रंजन जी, मैंने एओआर पे वीडियो बनाया है, आप मेरे चैनल पे जाकर के आप जो है सर्च कीजिए तो वहां मिल जाएगा। प्लेलिस्ट में जाकर के देखेंगे तो एओआर पे कैसे बनता है, क्या क्या पूछते हैं, सब कुछ बनाया, सारा कुछ LAW से रिलेटेड सारी जानकारी मेरे चैनल पे अवेलेबल है और ऑथेंटिक, कोई इसमें इफबट वाली दूसरा जगह कहीं गूगल नहीं करना, कोई गूगल करने की जरूरत नहीं है, फालतू टाइम वेस्ट करोगे आप। जो भी वीडियो बनाया ऑथेंटिक है। समीम अख्तर सर, हमको लगता है संडे एग्जाम नहीं दे पाएंगे क्योंकि मेरा पार्ट टू का एग्जाम चल रहा है। कोई बात नहीं, नहीं दे पाएंगे तो कभी और दे दीजिएगा, लेकिन पढ़ाई करते रहिएगा। एप्लीकेशन पे, मेरे एप्लीकेशन the legal Indian पे सारी चीज अवेलेबल है, जब मर्जी करे एग्जाम दे दीजिए। लेकिन यदि आप पीछे छूट जाएंगे तो फिर दिक्कत होगा, आपका सिलेक्शन भी जरूरी है, इसलिए मैं आप पे प्रेशर बनाते रहता हूं कि सही समय पे दीजिए। यदि आप मेरे अकॉर्डिंग चलेंगे तो अच्छा होगा। <clears throat> कोई ड्रेस कोड, कोई ड्रेस कोड नहीं है, कोर्ट में जाएंगे तब है, मूट कोर्ट का क्लास है तब है, ये सब कुछ कुछ समय में होगा, बाकी कोई ड्रेस कोड नहीं है। सर LLB में बैक आता है तो हर साल बर्बाद, साल बर्बाद होगा नहीं तो और क्या होगा? बैक आएगा, जब ईयर बैक आएगा तो साल बर्बाद ही होगा ना। फर्स्ट ईयर में यदि है, डीयू, डीयू की मैं बात बताता हूं, यदि फर्स्ट ईयर में यदि आप हैं और वहां पे बैक आ गया फर्स्ट ईयर में, पांच सब्जेक्ट से नीचे उतना नहीं पास कर पाए, तो आपको बाहर का रास्ता दिखा दिया जाएगा। बाहर मतलब एडमिशन कैंसिल, ठीक है। सेकेंड ईयर से यदि बैक आया है तो आपको चांस दिया जाएगा कि भाई क्लियर कर दो, क्लियर करने के बाद ही आपको डिग्री दिया जाएगा, ठीक है। तनुजा शर्मा सर, डीयू से अच्छे से करने के बाद LAW के अच्छे नंबर आ गए, प्लेसमेंट मिल जाती है। हाँ जी मिल जाती है, आपके स्किल पे डिपेंड करता है, मिल जाती है, कोई इशू नहीं है। Sir what difference between doing practice in high court and supreme court, which is the best? भाई सबसे बेस्ट है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, सबसे बेस्ट है यंग लॉयर के लिए डिस्ट्रिक्ट कोर्ट। वहां से सीखे, सीखिए एविडेंस कैसे दिया जाता है, क्या होता है, बेसिक जानकारी तो वहीं मिलेगी आपको। फिर कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर्स पे धीरे धीरे हाई कोर्ट में जाएंगे, फिर Supreme Court में जाएंगे, तो हाई लेवल का चीज है Supreme Court, इसीलिए पांच साल का प्रैक्टिस चाहिए। सबसे निचली अदालत से शुरू करें, ठीक है, दिखावा नहीं है, हमें सीखना है ना, निचली अदालत से इंटर्नशिप करना है। <clears throat> कोई बात नहीं, आप पढ़िए पहले, इंटर्नशिप तो होते रहेगी, हो जाएगा इंटर्नशिप कहीं ना कहीं, टेंशन मत लीजिए। सर चोरी क्या है, चोरी डकैती और लूट में अंतर है भाई, हमने इसको बताया अपने आईपीसी के क्लास में बहुत बढ़िया से। यहाँ पे मैं कैसे बताऊं, बहुत सारी चीजें हैं इसमें। चोरी डकैती और लूट में अंतर है, मैंने बताया है अपने आईपीसी के क्लास में, उसको ज्वाइन करें आप मेरे एप्लीकेशन पे जाके, the legal Indian application पे जाकर के आईपीसी का कोर्स है, उसको जाकर के देखिए, आपको पता लग जाएगा। सर लेकिन डीयू में इंदु मल्होत्रा तीन साल प्रैक्टिस के बाद क्वालिफाई किए थे भी तो केवल Supreme Court में डायरेक्ट प्रैक्टिस की है। हाँ ठीक है, Supreme Court में कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। एओआर का मतलब होता है कि आपके नाम पे वकालतनामा लगेगा, आप एलिजिबल हो जाते हैं वहां पे फाइल करने के लिए। यदि आप किसी दूसरे सीनियर के अंदर काम करना चाहते हैं Supreme Court में तो कर ही सकते हैं, उसमें मना नहीं है, उसमें मना नहीं है।
लेकिन आप खुद के नाम पे आप चाहते हैं कि मैं वहां पे रजिस्टर करूं, मैं मैं केस रजिस्टर करूं, मैं केस फाइल करूं, तो वो एओआर बनने के बाद ही हो जाएगा, बाद ही होगा, दूसरा ऑप्शन नहीं है। LLB के बाद डिस्ट्रिक्ट कोर्ट प्रैक्टिस करना, इंडिपेंडेंट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। पहले कुछ साल तक आप कहीं करना, जैसा आपको सही लगता है वैसा कीजिए, कोई सुनिए, हम ऑप्शंस बहुत सारे हैं। डिस्टेंस में LLB नहीं होता, गवर्नमेंट करता हूँ कैसे, नहीं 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 कर सकते। आप गवर्नमेंट जॉब में हैं तो आप छुट्टी ले लीजिए, गवर्नमेंट को लिखिए कि मुझे LLB करना है, वो छुट्टी देते हैं तभी कर सकते हैं। डिस्टेंस नहीं होता LLB, और होगा अभी तो रिकॉग्नाइज नहीं है बाहर से। ड्यू एंट्रेंस प्रैक्टिस करने के कुछ कोर्स है जो काम टाइम, हाँ हाँ है, आप जाकर के ड्यू एंट्रेंस के लिए अभी as soon as possible join करें। मेरा जो हमने अभी बनाया है एप्लीकेशन प्ले स्टोर से डाउनलोड करें the legal Indian नाम से। यदि आप iOS यूजर यूजर हैं तो क्लास प्लस नाम से डाउनलोड करें, और मेरा जो Organization Code है JYVCS, JYVCS, उसको वहां पे डालें, कोर्स मिल जाएगा आपको। विशेष जानकारी के लिए नीचे नंबर दिया गया है, वहां पे व्हाट्सअप करें, हमारी टीम आप तक पहुंच जाएगी। सम यूनिवर्सिटी लॉयर मंथली कितना, अरे भाई ऐसा कोई वो नहीं है कि लॉयर इतना मंथली कमाएगा, ये क्या कोई कोई गवर्नमेंट वो थोड़ी ना है, लॉयर की मर्जी, हो सकता है एक दिन में एक करोड़ रुपया कमा ले, हो सकता है कि एक महीना में बीस हजार कमाए, डिपेंड करता है क्वालिटी ऑफ लॉयर पे, ठीक है। चलिए ठीक है, बहुत हो गया, आधा घंटा हो चुका है, बाकी अब हम फिर कभी और बात करेंगे, आज के लिए इतना ही। मुझे उम्मीद है कि आप जरूर कुछ ना कुछ मोटिवेट हुए होंगे मेरे इस छोटे से लेक्चर से। आपको यह भी पता चला होगा कि Supreme Court में आने तक का रास्ता कितना कठिन होता है, एडवोकेसी के थ्रू आना पड़ता है, बहुत मेहनत करना पड़ता है। किस तरीके से एक एग्रीकल्चरल फैमिली से आने के बाद भी ऑनरेबल Justice Ramana साहब ने वहां तक का रास्ता कैसे सफर किया, कितना मुसीबत का काम किया होगा। शुरुआत में जर्नलिज्म किया, दो साल कहीं काम किया किसी लोकल न्यूज़पेपर में, और उसके बाद फिर धीरे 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 आगे बढ़ते चले गए। तो आपके पास मेरिट है, आपके पास काम करने का यदि जोश है, आपके पास यदि विल पावर है, कोई नहीं रोक सकता। कब तक रोक लोगे? आज न कल तो आगे बढ़ना ही है, ठीक है। तो चलिए फिर से मिलते हैं किसी और दूसरे दिन में। आज ऑलरेडी हम आधा घंटा बीत चुका है हमारा, इससे ज्यादा लंबा नहीं करना चाहते हैं। फिर से मिलते हैं किसी दूसरे टॉपिक में, तब तक के लिए नमस्कार, अपना ध्यान रखिए, खाना पीना खाइए, डिनर का टाइम हो गया है, और उसके बाद एंजॉय कीजिए, पढ़ते रहिए और मोटिवेटेड रहिए, ठीक है। छोटी मोटी दिक्कतें आती है उसका सामना करिए और एंजॉय कीजिए। चलिए बाय बाय, टेक केयर।